अगर हम लोग एक नॉर्थ पोल लें, ठीक है, और उसके आगे क्या करें, एक साउथ पोल लगाएं, ऐसे में क्या होगा, यहाँ पे मैग्नेटिक अट्रैक्शन होगा। अब अगर मैं साउथ पोल को थोड़ा सा आगे मूव कराता हूँ तो नॉर्थ पोल भी बिकॉज ऑफ मैग्नेटिक अट्रैक्शन इसकी तरफ बढ़ने लगेगा। और कुछ यही सिद्धांत हम लोग इस्तेमाल करते हैं बहुत सारी मशीन्स की वर्किंग में, और इसको हम कहते हैं मैग्नेटिक अट्रैक्शन। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे synchronous motor हो गई, हमारे पास स्विच रिलक्टेंस मोटर हो गई, और भी बहुत सारी ऐसी मशीन्स हैं जिसके अंदर हम लोग मैग्नेटिक अट्रैक्शन से क्या करते हैं, मोटर को रन कराते हैं। वहीं पे अगर एक काम इसका रिवर्स कर देते हैं, अगर हम साउथ पोल ले लें और उसके आगे एक साउथ पोल रख देते हैं, ठीक है ना, ऐसे केस में क्या होगा, अगर हम इन दोनों को पास लाने की कोशिश करेंगे तो ये दोनों इस तरीके से दूर भागेंगे ना। यहाँ पर भी हमें एक मूवमेंट देखने को मिलेगा, या कह सकते हैं एक मोशन देखने को मिलेगा, लेकिन यहाँ पे जो मोशन का कारण है वो है मैग्नेटिक रिपल्शन, ठीक है। तो जो जनरली हम लोग मैग्नेटिक अट्रैक्शन पे मशीन की बात करते हैं, लेकिन एक मैग्नेटिक रिपल्शन का भी कॉन्सेप्ट होता है जिसकी वजह से मशीन को रन कराया जा सकता है, और इसी कॉन्सेप्ट का हम लोग इस्तेमाल करेंगे यहाँ पे repulsion motor को जब बनाएंगे, सीखेंगे। तो मेरा नाम प्रांजल है, आज इस लेक्चर के अंदर चर्चा करेंगे repulsion motor के सिद्धांत की, कि कैसे काम करती है, क्या होता है, ये सब चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं कि repulsion motor कैसा होता है, क्या होता है, जरा इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। तो ये बेसिकली कुछ इस तरीके की मशीन होती है। Repulsion motor is a single phase AC commutator motor, यानी कि बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसके अंदर खास खास बातें जो देखने को मिल रही हैं, ठीक। मैं इसको मार करके बता देता हूँ, पेन का कलर थोड़ा सा बढ़िया सा कलर ले लेते हैं, ओके। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या देखने को मिल रही है कि सिंगल फेज़ होगा, यानी कि सिंगल फेज़ ac supply से मोटर चलने वाली मशीन होती है। कम्यूटेटर भी लगा होता है इसके अंदर, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ होती है। और डायग्राम में क्या दिख रहा है, ब्रशेस भी दिख रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ से क्या पता चला, repulsion motor एक ऐसी मशीन होती है जो सिंगल फेज एसी से चलेगी, कम्यूटेटर लगे होंगे, ब्रशेस लगे होंगे, ठीक है। तो यहाँ से डेफिनेशन से इतनी चीज़ें पता चल रही हैं ना। अगर हम मार्क कर लें, ये डायग्राम है ना, यहाँ पे क्या करता है, ये सिंगल फेज सप्लाई हम लोग ये लगा देंगे यहाँ पे स्टेटर के अक्रॉस एंड स्टेटर वाइंडिंग के अक्रॉस। ये तुम्हारा रोटर कंडक्टर्स हो गए, यहाँ पे सेंटर में रोटर के आसपास लगे हुए, ये ब्रशेज हैं, ठीक है। और ब्रशेज जो लगे हुए हैं इनको हम लोग शॉर्ट कर देते हैं आपस में वाया कॉर्ड। तो जो ब्रश होते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल आपने देखा होगा डीसी मोटर के अंदर भी कुछ ऐसे स्ट्रक्चर हम इस्तेमाल करते थे, पर ये जो ब्रश होते थे इनका हम कनेक्शन करते थे फील्ड वाइंडिंग से सीरीज शंट या कंपाउंड में। लेकिन यहाँ पर क्या करते हैं, repulsion motor के अंदर इन ब्रशेस को हम लोग शॉर्ट कर देते हैं, यानी कि कंडक्टर के थ्रू जोड़ देते हैं, जिससे सर्किट कंप्लीट हो जाए, ठीक है। नाउ ये काम हो गया। देन यहाँ पे ये जो येलो कलर का पोर्शन दिख रहा है, जो मैंने रेड कलर के इंसुलेशन से डिवाइड किया हुआ है, ये है कम्यूटेटर। ये जो ये, ये जो रेड कलर के जो इंसुलेशन हैं, ये एक्ट करेंगे, ऐसा कह सकते हो एक आइसोलेशन का काम करेंगे। तो जैसा ही कम्यूटेटर होता है जनरली जो डीसी मशीन के अंदर हम लोग कम्यूटेटर पढ़ते हैं, बिल्कुल वैसा ही यहाँ पे कम्यूटेटर लेते हैं। तो कम्यूटेटर हैं, ब्रश हैं, रोटर कंडक्टर्स हैं, सब कुछ वैसा ही है, बस थोड़ा सा अंतर है। दो अंतर बहुत इंपॉर्टेंट है, एक तो हम एसी दे रहे हैं सिंगल फेज, ना कि डीसी, और दूसरा बड़ा अंतर क्या है कि जो ब्रशेज हैं वो शॉर्ट कर रखे हैं, कनेक्टेड नहीं है फील्ड वाइंडिंग से। तो ये बेसिक अंतर होते हैं repulsion motor में।
ना अगर हम repulsion motor की वर्किंग की बात करें किस तरीके से वर्क करता है, तो इसकी वर्किंग बड़ी सिंपल है, बहुत आसानी समझते हैं। तो फॉर एग्जांपल हमने पॉजिटिव ac supply दी, ठीक है, पॉजिटिव फेस की। ना जैसी तुम ac supply दोगे तो ये जो तुम पोल शो देख रहे हो इसके अंदर नॉर्थ एंड साउथ आ जाएंगे। पॉजिटिव हाफ देखने में मान के चलते हैं फर्स्ट हाफ में इधर नॉर्थ आ गया, लेफ्ट साइड में, राइट साइड में साउथ पोल आ गया, ठीक। नाउ अब because of magnetic induction, magnetic induction कारण क्या होगा, यहाँ पे हम जानते हैं लेंज लॉ क्या कहता है। लेंस कहता है कि भाई जब भी नॉर्थ पोल के सामने कोई जो कंडक्टर्स रखोगे तो वहाँ पे वो कंडक्टर के अंदर इंड्यूस होने वाला करंट इस तरीके से होगा, अपने कॉज का अपोज करेगा। तो ऐसे केस में क्या होगा, ये जो कंडक्टर्स हैं इनके अंदर नॉर्थ के सामने नॉर्थ आ जाता है एंड साउथ के सामने साउथ आ जाता है। ना ये थोड़ा सा डिफर पे होता है, यानी कि एंगल इसका डिफरेंट होता है अदर देन कह सकते हो पैरेलल की जगह। और ऐसा क्यों होता है, यहाँ पे रोल आता है इन ब्रशेज़ का। तो ब्रशेज़ का मेन खास रोल इसके अंदर क्या होता है, ब्रश एंड कम्यूटेटर, ये क्या करते हैं, ये जो कंडक्टर्स होते हैं इनकी पोलैरिटी को मेंटेन करने का काम करते हैं। यानी कि अगर फॉर एग्जांपल के तौर पे इसको ऐसे समझते हैं कि अगर हमारे पास इस तरीके का रोटर होता और यहाँ पे हमने ऐसे कंडक्टर मार कर रखे होते, ये कंडक्टर होते और यहाँ पे अगर नॉर्थ एंड साउथ लगाते तो यहाँ पे इन इस नॉर्थ पोल का फ्लक्स को अपोज करने के लिए यहाँ नॉर्थ बनता और इस साउथ के फ्लक्स को अपोज करने के लिए यहाँ साउथ बनता। तो इसके हिसाब से अगर राइट हैंड रूल लगाओगे तो यहाँ पे क्रॉस आ जाता और यहाँ पे आ जाता डॉट, ठीक है। समझ में आ रही बात है, बहुत ही सिंपल था। लेकिन हुआ क्या, जब हम ब्रशेस की बात करते हैं, ब्रश और कम्यूटेटर ये लिए ही इसी वजह से गए हैं। ब्रश और कम्यूटेटर काम क्या होता है, ये इस कंडक्टर की यानी कि जहां से ब्रश लगा होता है उसके लेफ्ट साइड के जितने भी कंडक्टर्स होंगे वो सेम पोलैरिटी मार्क करेंगे और राइट साइड के जितने भी कंडक्टर होंगे उनकी पोलैरिटी भी सेम होगी, just opposite to the left side. तो ये फॉर एग्जांपल ब्रश यहाँ लगा हुआ है तो ब्रश के लेफ्ट साइड वाले जितने भी कंडक्टर्स हैं ये सब के सब डॉट पोलैरिटी शो कर रहे हैं और ब्रश के राइट वाले जितने हैं ये सब के सब क्या कर रहे हैं, क्रॉस पोलैरिटी शो कर रहे हैं। That is the main concept. यानी कि जो ब्रशेज और जैसे फॉर एग्जांपल डीसी मशीन में हमने ये चीज़ पढ़ी होगी, आपको याद होगा, तो जब भी हम डीसी मशीन बनाते थे, याद करो डीसी मशीन में, तो जहाँ पे भी ब्रश हम लोग लगा देते थे उसके लेफ्ट साइड वाले में सर्टेन पोलैरिटी, कांस्टेंट पोलैरिटी मिलती थी और लेफ्ट राइट साइड वाले में पोलैरिटी जो होती थी वो अलग कांस्टेंट होती थी। यानी कि अगर ये सब के सब क्रॉस होते थे तो ये सब के सब डॉट होते थे, ये सब के सब क्रॉस होते थे तो ये सब के सब डॉट होते थे, एक फिक्स पोलैरिटी मिलती थी। यही रोल होता है ब्रशेस का। तो ब्रश का काम क्या होता है, ब्रश एंड कम्यूटेटर का, कि जितने भी कंडक्टर्स हैं एक साइड के उन सबको सेम पोलैरिटी मेंटेन करना, ठीक है। तो ब्रश और यहाँ पे कम्यूटेटर का एक हीरोइक एक्ट है और बहुत ही बड़ा रोल है, इसके बिना repulsion motor वर्क कर ही नहीं सकती। और वो रोल क्या है, इस नॉर्थ पोल को यहाँ की बनने की जगह यहाँ पर बनाना। समझ में आ रही बात ये? तो ये एक बड़ा इंपॉर्टेंट रूल है, बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है ब्रशेस का। तो अगर ब्रश हटा देते, अगर हम यहाँ पे ब्रश की जगह क्या करते, एस सी आई जी ले लेते, S C squirrel cage induction motor ले लेते, एस सी I am, ठीक है। अगर स्क्वायरल केज induction motor ले लेते तो ऐसे केस में क्या होता, ब्रश नहीं होते, तो ऐसे केस में इधर नॉर्थ बनता इधर साउथ बनता, जैसा कि सिंगल फेज induction motor में होता है।
अभी मैं आगे आपको सिखाऊंगा, ये चीज़ कंपेयर करेंगे, जैसा कि हम लोग सिंगल फेज induction motor में सीखते हैं। याद है सिंगल फेज induction motor में जब हम लोग नॉर्थ रखते थे, इधर इधर साउथ रखते थे और यहाँ पे भी नॉर्थ एंड साउथ आता था, तो हमें याद होगा आपको ये मशीन सेल्फ स्टार्ट नहीं होती थी। क्यों? क्योंकि भाई जो टॉर्क होगा वो इस तरीके से कैंसिल आउट कर देता था। तो ये that is the concept of single phase induction motor. लेकिन repulsion motor में ये जो नॉर्थ एंड साउथ पोल की जो स्विचिंग है, जो शिफ्टिंग है, ठीक है, वो बिकॉज ऑफ क्यों पाई है? बिकॉज ऑफ ब्रश शिफ्टिंग, और ब्रश की शिफ्ट होने की वजह से नॉर्थ साउथ ऊपर नहीं शिफ्ट हुआ है। और यही हमारे कोर प्रिंसिपल है repulsion motor का। ना अब देखो बड़े ध्यान से यार, ये तो मैंने पीछे की कहानी पूरी तुम्हें समझा दी ना। अगर नॉर्थ पोल ऊपर है और एक साइड में नॉर्थ पोल है, अब देखो नॉर्थ नॉर्थ को रिपेल करेगा तो यहाँ पे इधर रिपल्शन टॉर्क आ गया, और साउथ साउथ को रिपेल करेगा तो इस तरीके का ही रिपल्शन टॉर्क हमें मिल गया। तो देखो ऊपर वाला रिपल्शन टॉर्क और नीचे वाला रिपल्शन टॉर्क, ये दोनों के दोनों सेम डायरेक्शन में है, यानी कि सपोर्ट कर रहे हैं एक दूसरे को। तो ऐसे केस में क्या होगा, मशीन जो होगी वो रोटेट करना स्टार्ट कर देगी, रोटर तुम्हारा घूम जाएगा और हमारी जिंदगी मस्त हो जाएगी। क्लियर हो रहा है यहाँ पे? So this is the whole concept. ये हो गई पॉजिटिव हाफ। अब देखते हैं कि चलो सर ये सर पॉजिटिव हाफ में तो रोटेट कर रहा है, क्या निगेटिव हाफ में भी रोटेट करेगा? क्यों? क्योंकि निगेटिव हाफ में नीचे जो है नॉर्थ एंड साउथ तो रिवर्स हो जाएंगे, तो जरा उसको भी चेक कर लेते हैं। तो निगेटिव हाफ साइकिल की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे क्या होगा, सेम स्ट्रक्चर लिया हुआ है ना, पॉजिटिव हाफ में मोटर रोटेट कर गई थी, निगेटिव हाफ में यहाँ पे साउथ आएगा, यहाँ नॉर्थ आएगा। अब देखो जब यहाँ साउथ यहाँ नॉर्थ आएगा तो इनकी वजह से जो रोटर में जो जो लेंज लॉ के कारण जो मैग्नेटिक फ्लक्स बनेगा वो भी अपोजिट बनेगा, यानी कि जैसा ऊपर देख सकते हो, ऊपर जो नॉर्थ पोल बन रहा था वो लेंज लॉ के कारण अपने लेफ्ट वाले नॉर्थ पोल को अपोज करने के लिए बन रहा था, यानी कि ये जो नॉर्थ बन रहा था ये इसके नॉर्थ बनने की वजह से बन रहा था। ठीक है, क्लियर हो रहा है? क्योंकि हम क्या चाहते थे, ये वाली साइड जो होगी अपने कॉज को अपोज करेगी, इसलिए नॉर्थ यहाँ बन रहा था, बनना यहाँ चाहिए था, ब्रश के चक्कर में यहाँ पहुंच गया। ठीक है, अब ऐसे ही अब देखो, अब यहाँ पे जब साउथ बनाया है तो इसको अपोज करने के लिए यहाँ क्या बनेगा, साउथ बनेगा, पर यहाँ साउथ नहीं बन सकता बिकॉज ऑफ ब्रशेज, तो ये साउथ क्या होगा, शिफ्ट होके यहाँ पहुंच जाएगा। तो वैसे ही इसमें होगा। तो अब की जो क्या बनेगा, अब की यहाँ पे कंडक्टर इस तरीके से एनर्जाइज होंगे और यहाँ ऊपर साउथ बनेगा और नीचे नॉर्थ बनेगा। इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, ये ऊपर क्यों चला गया, ये बात ध्यान रखनी है आपको। साउथ पोल इंडक्शन के कारण बनना यहाँ पे चाहिए था बस, बट बिकॉज ऑफ ब्रशेज ये साउथ पोल यहाँ पे पहुंच जाता है, और यहाँ पे साउथ पोल पहुंचना का कारण है ये ब्रश, और यहाँ एक बार पहुंच गया तो बाकी काम हमारा रिपल्शन स्टार्ट मोटर कर देगी। तो अब क्या होगा, साउथ साउथ को रिपेल करेगा और नॉर्थ नॉर्थ को। तो देखो ऊपर की डायरेक्शन देख लो, ठीक है, और नीचे की डायरेक्शन देख लो, नीचे मोटर को देख लो, दोनों ही केसेस में, यानी कि पॉजिटिव हाफ हो या निगेटिव हाफ हो, दोनों ही केसेस में क्या होगा, जो डायरेक्शन ऑफ रोटेशन है वो क्या सेम है। देखो सेम डायरेक्शन में रोटेट हो रही है, यानी कि क्लॉकवाइज रोटेशन है। ठीक है, ऊपर वाला रोटेशन क्लॉकवाइज है, ठीक है, ये वाला क्या है क्लॉकवाइज है, और ये नीचे वाला भी क्या है, ये भी क्लॉकवाइज रोटेशन है। तो क्योंकि ऊपर और नीचे वाला रोटेशन सेम है, यानी कि मोटर हम कह सकते हैं एक यूनिडायरेक्शनल मोशन परफॉर्म कर पाएगी। ठीक है, तो ये जो तुम्हारी repulsion motor है, ये यूनिडायरेक्शनल टॉर्क इसके अंदर जनरेट होता है, चाहे पॉजिटिव सब हाफ देख लो, चाहे निगेटिव हाफ एसी देख ले देख लो। क्यों? क्योंकि भाई देखो जैसे जैसे तुम सप्लाई का पॉजिटिव हाफ या निगेटिव हाफ को चेंज करोगे, उसी के अकॉर्डिंग जो ईएमएफ इंड्यूस हो रहा है, जो लेंज लॉ होगा वो भी उसी के अकॉर्डिंग वर्क करेगा, और जो इंड्यूस होकर जो मैग्नेटिक फ्लक्स आएगा वो भी जस्ट अपोजिट आएगा, यानी कि नॉर्थ के सामने नॉर्थ हर बार आएगा, अगर वहाँ साउथ ले आओगे तो वहाँ साउथ आ जाएगा। देयर इज नथिंग पार्शियलिटी, तो इस तरीके का कोई पार्शियलिटी या फिक्स पोलैरिटी जैसा एग्जिस्ट कॉन्सेप्ट नहीं करता। तो इसलिए हर बार मशीन क्या होता है, एक यूनिडायरेक्शनल टॉर्क में घूम पाती है, बना पाती है और घूम पाती है, ठीक। नाउ नेक्स्ट बात कर लेते हैं, यहाँ पे बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़, एक बहुत इंपॉर्टेंट कंपैरिजन जरा देख लेते हैं। नाउ ये जो स्ट्रक्चर है इसको देख के हमें याद आती है, ये ये तो repulsion motor है, लेकिन इसको देख के हमें याद आती है एसी सीरीज मशीन की। तो ये एसी सीरीज मशीन जैसा भी है, ठीक है, और कुछ कुछ हद तक ये सिंगल फेज इंडक्शन मोटर जैसा भी है। तो जरा हम यहाँ पे कंपेयर करके देख लेते हैं कि जो repulsion motor है उसका कितना पोर्शन एसी सीरीज से हमने चुराया है और कितना portion single phase induction motor चुराया है। जरा कंपेयर करते हैं इन मशीन को, बड़ा इंपॉर्टेंट कंपेरिजन है। इसमें आपका इंडक्शन भी रिवाइज हो जाएगा और साथ साथ repulsion motor का कंपेरिजन भी हो जाएगा, ठीक है। तो जरा इसको देखते हैं। तो सबसे पहले हम कंपेयर करेंगे एसी सीरीज को repulsion motor से, ठीक है। अगर हम इन दोनों कंपेयर कर लेते हैं तो ये हो गई। अगर एसी सीरीज की बात करेंगे तो उसके अंदर सीरीज का मतलब ये होता था, आपको याद होगा, एसी सीरीज मशीन जो कि यूनिवर्सल मशीन के नाम से भी जानी जाती है, ऑलरेडी मैंने लेक्चर में इनको कवर किया है, ठीक है। तो यूनिवर्सल मोटर जो होती हैं उनके अंदर हम लोग क्या करते हैं कि सप्लाई में तो एसी देते हैं, पर उनके अंदर आर्मेचर वाइंडिंग सेपरेटली एक्साइटेड नहीं होता, बल्कि सीरीज में कनेक्टेड होता है फील्ड वाइंडिंग से। तो यहाँ पे हमने ब्रशेस को फील्ड वाइंडिंग से सीरीज में एक्साइट कर दिया है, ठीक है। वहीं पे ये हो गई एसी सीरीज मोटर। वहीं पे अगर हम लोग repulsion motor की बात करें तो इसके अंदर हमने ब्रशेस को आपस में कनेक्ट नहीं करा है, फील्ड वाइंडिंग अलग कनेक्टेड है और ब्रशेस जो है वो आपस में कनेक्टेड है, फील्ड वाइंडिंग से कनेक्ट नहीं, मतलब आपस में शॉर्ट है, ठीक है। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो ये शॉर्ट है, ये हो गई repulsion motor. नाउ अब कंपेरिजन समझ में आ रहा होगा। तो अगर डिफरेंस की बात कर लें तो डिफरेंस सबसे बड़ा ये है एसी सीरीज मशीन का कि वहाँ पे आर्मेचर वाइंडिंग जो होती है वो कंडक्शन से एनर्जाइज होती है ac supply से, ठीक है। कंडक्शन कंडक्शन क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि भाई देख सकते हो यहाँ पे जो करंट है वो डायरेक्टली आर्मेचर वाइंडिंग के कंडक्टर को एनर्जाइज कर रहा है इस तरीके से, ठीक है। इस तरीके से वाइंडिंग को एनर्जाइज करके यहाँ से निकल रहा है, देन यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। तो ये क्या हो रहा है, ये जो एनर्जाइजिंग है यानी कि single phase AC series winding की बात करें तो आर्मेचर वाइंडिंग जो है वो पूरी की पूरी जो एनर्जाइज हो रही है from the AC supply via conduction mode. ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, इस पर डायरेक्ट आपको एमसीक्यू मिल जाएगा अगर repulsion motor पेपर में आती है, क्योंकि repulsion motor में कभी-कभी कंपैरिजन करके पूछा जाता है कि एसी सीरीज और repulsion motor में क्या डिफरेंस है, ठीक है। तो वहाँ से ये कॉन्सेप्ट याद रखना है, बड़ा डीप में डिस्कशन कर रहे हैं हम लोग। यहाँ पे एसी सीरीज भी आपकी रिवाइज हो रही है साथ साथ, ठीक है। तो एसी सीरीज मोटर की खास बात क्या कि इसके अंदर आर्मेचर वाइंडिंग जो है वो सीरीज में कनेक्टेड है सप्लाई से। लेकिन अगर repulsion motor की बात करते हैं तो यहीं पे डिफरेंस आ जाता है कि आर्मेचर वाइंडिंग जो होती है वो इंडक्शन के थ्रू एनर्जाइज हो रही है, ठीक है, स्टेटर से, यानी कि स्टेटर सेपरेट है। देखो स्टेटर में हमने करंट दौड़ाया, ये करंट यहाँ गया, देन ऐसे करके दौड़ा और काम खत्म हो गया, नॉर्थ बना या साउथ बना। अब यहाँ जो नॉर्थ साउथ बना इसकी वजह से यहाँ पे नॉर्थ एंड यहाँ साउथ आएगा, और ये क्यों आ रहा है, बिकॉज ऑफ मैग्नेटिक इंडक्शन। ये क्यों आ रहा है, बिकॉज ऑफ मैग्नेटिक इंडक्शन। तो यहाँ पे जो अंतर है वो है इंडक्शन का, और यहाँ पे जो एनर्जाइजिंग हो रही है ये हो रही है कंडक्शन की। ना कंडक्शन क्या होता है, कंडक्शन मतलब करंट का या वोल्टेज का पोटेंशियल का अप्लाई होना, करंट का फ्लो होना बिकॉज ऑफ वायर।
कंडक्टिविटी, ठीक है, डायरेक्ट कनेक्शन की वजह से, और यहाँ पे ये बिकॉज ऑफ मैग्नेटिक फ्लक्स के चेंज होने की वजह से। So that is the whole concept, clear हो गया यहाँ पे। तो ये तो डिफरेंस था। अच्छा, क्या कुछ सिमिलैरिटी भी है? तो कुछ सिमिलैरिटी भी है, उनके बारे में बात कर लेते हैं। तो पहली सिमिलैरिटी यानी कि अगर repulsion motor की बात करें, कम्यूटेटर प्लस ब्रश होना बहुत ज़रूरी है, लाइफ लाइन है, हार्ट है वर्किंग का, क्योंकि अगर ये नहीं होंगे तो कुछ नहीं हो सकता। और वैसे ही यहाँ पर भी हम लोग कम्यूटेटर ब्रश रखते हैं। तो सिमिलैरिटी क्या है, कम्यूटेटर ब्रश, डिफरेंस क्या है, आर्मेचर वाइंडिंग के एनर्जाइज होने का तरीका, ठीक है, इसमें कंडक्शन, इसमें इंडक्शन। नाउ यहाँ पे हम लोग कंपेयर कर लेते हैं repulsion motor और सिंगल फेज induction motor को भी। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि इनको बना लेते हैं। This is your single phase induction motor, यहाँ पे किसी भी तरीके के ब्रश और कम्यूटेटर नहीं है। वहीं पे अगर हम दूसरी तरफ बनाते हैं तो ये हमारी repulsion motor है, इसके अंदर ब्रश एंड कम्यूटेटर और जो ब्रशेज हैं वो शॉर्ट कर रखे हैं, स्ट्रक्चर वही सेम है, ठीक है। नाउ सबसे पहले डिफरेंसेस की बात कर लेते हैं यहाँ पे। तो डिफरेंसेस सिंपल से हैं कि अगर हम सिंगल फेज induction motor को देखते हैं तो सप्लाई में जैसे ही हम एसी देंगे तो यहाँ पे नॉर्थ साउथ आ जाएगा। अब यहाँ पे नॉर्थ साउथ जो आएगा इसके कॉज को अपोज करने के लिए इन जो रोटर कंडक्टर्स हैं जो कि शॉर्ट होते हैं, ठीक है, क्योंकि स्क्वायरल केज induction motor हम ले रहे हैं तो यहाँ पे सारे कंडक्टर शॉर्ट होंगे रोटर के, तो इनके अंदर फील्ड इंड्यूस होगी और लेंज लॉ के कारण यहाँ पे इंडक्शन होके कुछ इस तरीके से नॉर्थ साउथ बन जाएगा, ठीक है। नाउ यहाँ पे एक ध्यान देने वाली बात क्या है कि यहाँ पे जो नॉर्थ साउथ बनेगा वो बिल्कुल जस्ट एक दूसरे के अपोजिट बनेगा और सेम एक्सिस पे बनेगा, ठीक है, समझ में आ रही बात है, क्योंकि यहाँ पे किसी भी तरीके के ब्रश और कम्यूटेटर का इस्तेमाल हमने नहीं किया। अब ऐसे केस में क्या होगा, नेट टॉर्क जो होगा वो अंदर की तरफ होगा, कोलैप्स कर जाएगा और नेट टॉर्क आपका जीरो हो जाएगा। तो इसकी वजह से हम कह सकते हैं सिंगल फेज induction motor जो होती है सेल्फ स्टार्ट नहीं होती। ना ये जो मैंने पूरा कॉन्सेप्ट बताया ये क्रॉस फील्ड थ्योरी को भी इसके नाम से जाना जाता है, आई होप आपको याद होगा। इसको हम लोग क्रॉस फील्ड थ्योरी के नाम से जानते हैं, क्रॉस फील्ड थ्योरी। ये जैसे डबल रिवॉल्विंग फील्ड थ्योरी है वैसी क्रॉस फील्ड थ्योरी भी है, थोड़ी कम पॉपुलर है। ये भी बताती है कि क्यों single phase induction motor start नहीं होती और ये रीज़न है उसका, ठीक। वहीं पे अगर हम लोग बात करते हैं repulsion motor की, ना repulsion motor में भी जब हम सिंगल फेज सप्लाई देंगे नॉर्थ साउथ आएगा। ना ऐसे केस में क्या होगा, इस नॉर्थ साउथ को के कारण यहाँ पे जो कंडक्टर्स होंगे वहाँ पे लेंज लॉ आएगा और लेंज लॉ के कारण यहाँ पे भी अपोजिशन इंड्यूस्ड होगा, ठीक है, और यहाँ पे कंडक्टर चार्ज अप होंगे और नॉर्थ साउथ बनेगा। लेकिन यहाँ पे जो नॉर्थ साउथ बनेगा वो थोड़ा सा अलग एक्सिस पे बनेगा बिकॉज ऑफ ये क्रेडिट जाता है ब्रशेज एंड कम्यूटेटर को। ना ब्रश और कम्यूटेटर की वजह से नॉर्थ साउथ थोड़ा सा जब अलग होगा तो ऐसे केस में रिपल्शन टॉर्क पिक्चर में आ जाएगा, क्योंकि नॉर्थ को नॉर्थ रिपेल करेगा, साउथ को साउथ रिपेल, और ऐसे केस में जो repulsion motor होगी सेल्फ स्टार्टिंग नेचर होगी। तो ये one of the major difference था जिसकी वजह से हम लोग रिपल induction motor की जगह repulsion motor को हम लोग प्रेफर करने लगे, ठीक है। क्लियर हो रहा है यहाँ पे कि सिंगल फेज induction motor में बिना स्टार्टर लगा स्टार्ट नहीं हो सकती, लेकिन repulsion motor विदाउट स्टार्टर ही सेल्फ स्टार्टिंग है नेचर में, ठीक है, समझ में आ रहा है। तो अगर हम यहाँ पे बात कर लेते हैं कि कुछ सिमिलैरिटीज़ भी हैं, तो कुछ सिमिलैरिटी हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर हम बात करते हैं सिंगल फेज induction motor की, तो इसका भी आर्मेचर जो एनर्जाइज होता है वाया इंडक्शन होता है, क्योंकि कोई भी डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है। इसी तरीके से यहाँ पर भी repulsion motor में भी सेम कॉन्सेप्ट है, इंडक्शन का हमने चुराया है और यहाँ पे भी आर्मेचर जो है हमारा वो इंडक्शन के थ्रू एनर्जाइज हो रहा है, कोई भी डायरेक्ट कंडक्शन नहीं है फील्ड वाइंडिंग से, यानी कि हम लोग कोई सप्लाई नहीं दे रहे हैं रोटर को किसी भी तरीके की, वो वाया इंडक्शन ही अपने आप को एनर्जाइज कर रहा है। So these are the similarities. Now यहाँ पे इतना रखते हैं, नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम लोग बात करेंगे यहाँ पे कि किस तरीके से टॉर्क होता है। लेकिन हाँ, जाने से पहले दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट है। अगर आप यूनिवर्सल मोटर जैसे जिसका हमने चर्चा करी थी यार इतनी डिटेल से, AC series motor जिसे नाम से जाना जाता है। अगर उसके बारे में डिटेल में जानना चाहते हो तो लेफ्ट वाला वीडियो देख सकते हो। वहीं पे अगर आप पीएमएसएम के बारे में जानना चाहते हो, परमानेंट मैग्नेट Synchronous Machine के बारे में, तो आप राइट वाला वीडियो देख सकते हो। बड़ा इंपॉर्टेंट लेक्चर है और ये दोनों ही अपने आप में बड़ी इंपॉर्टेंस रखते हैं, ठीक है। I hope आपको पसंद आएगा। नेक्स्ट लेक्चर में बात करेंगे टॉर्क इक्वेशन की और जानेंगे और डिटेल में repulsion motor के बारे में। तब तक के लिए धन्यवाद।